नमस्कार, DD News पर आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ भावना नैयर और सुर्खियों को विस्तार से जानने से पहले आइए नजर डाल लेते हैं सुर्खियों पर। लोकसभा अध्यक्ष पद के लिए आज दाखिल किए जाएँगे नामांकन। एनडीए आज करेगा अपने उम्मीदवारों के नाम का ऐलान। कल होगा अध्यक्ष पद के लिए चुनाव। केरल और महाराष्ट्र की चार सीटों के लिए राज्यसभा चुनाव आज। महाराष्ट्र विधान परिषद की 11 सीटों पर चुनाव के लिए आज भरे जाएँगे नामांकन। 1975 के आपातकाल के खिलाफ भाजपा आज करेगी राष्ट्रव्यापी कार्यक्रम की शुरुआत। कांग्रेस की संविधान के प्रति उसकी अवहेलना को करेगी उजागर। दिल्ली हाईकोर्ट आज शराब नीति मामले में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की रिहाई पर सुनाएगी फैसला। हाईकोर्ट ने निचली अदालत से मिली जमानत पर फैसला रखा था सुरक्षित। दिल्ली समेत उत्तर भारत के कई राज्यों में बारिश और मानसून के कारण गर्मी से मिली राहत। मौसम विभाग ने गुजरात, मध्य प्रदेश, झारखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश, दिल्ली समेत कई राज्यों में आज बारिश की जताई संभावना। विकीलीक्स के संस्थापक जूलियन असांजे ब्रिटेन से रिहा होने के बाद ऑस्ट्रेलिया के लिए रवाना। अमेरिका में जासूसी कानून का उल्लंघन करने के आरोप में किया गया था गिरफ्तार। खेल की खबरों में भारत ने ऑस्ट्रेलिया को 24 रन से हराकर आईसीसी टी विश्व कप के सेमीफाइनल में बनाई जगह। वहीं आज खेले जा रहे मैच में अफगानिस्तान ने बांग्लादेश को दिया जीत के लिए 116 रन का लक्ष्य। और अंतर्राष्ट्रीय खबरों की बात करें और साथ ही अगर खेल की बात करें तो इटली ने यूरो कप के नॉकआउट दौर में बनाया स्थान। अतिरिक्त समय में हुए गोल की मदद से क्रोएशिया के साथ खेला ड्रॉ। वहीं अल्बानिया को हराकर स्पेन ने अजय रहते हुए अंतिम 16 में बनाई जगह। और अब खबरें विस्तार से। 18वीं लोकसभा के पहले सत्र के दौरान कई अहम कार्य पूरे होने हैं। इनमें सबसे अहम है लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव। लोकसभा अध्यक्ष का 26 जून को होना है। इससे पहले आज अध्यक्ष पद के लिए नामांकन दाखिल किए जाएँगे। एनडीए की ओर से आज किया उम्मीदवार के नाम का ऐलान किया जाना है। आपको बता दें कि इस वक्त भाजपा सांसद भर्तृहरि महताब 18वीं लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर बने हुए हैं। भर्तृहरि महताब की लोकसभा अध्यक्ष के चुनाव तक लोकसभा के पीठासीन अधिकारी के कर्तव्यों का निर्वहन कर रहे हैं और नए लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव करवाने का कार्य करेंगे। सत्र के दूसरे दिन आज बाकी बचे नवनिर्वाचित सांसदों को शपथ दिलाई जाएगी।
केरल और महाराष्ट्र की चार राज्यसभा सीटों पर आज चुनाव होंगे, जिसमें केरल में तीन सीट और महाराष्ट्र में एक सीट के लिए मतदान होंगे। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के विनोय विश्वम, मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के इलमारम करीम और केरल कांग्रेस के प्रमुख जोस के मणि का कार्यकाल 1 जुलाई को समाप्त हो रहा है। इन्हीं तीनों सीटों के लिए चुनाव होना है। वहीं प्रफुल्ल पटेल के इस्तीफे के बाद महाराष्ट्र की राज्यसभा सीट के लिए उपचुनाव होना है। निर्धारित प्रक्रिया के अनुसार मतदान के एक घंटे बाद मतों की गणना होगी। चुनाव के लिए अधिसूचना 6 जून को जारी की गई थी। महाराष्ट्र विधान परिषद की 11 सीटों पर चुनाव के लिए आज नामांकन भरे जाएँगे। आज से लेकर 2 जुलाई तक उम्मीदवार नामांकन भर सकते हैं। वहीं नामांकन वापस लेने की अंतिम तारीख 5 जुलाई को है। 12 जुलाई को सुबह 9 बजे से शाम 4 बजे तक मतदान होगा और उसी शाम चुनाव नतीजे भी आ जाएँगे। इस चुनाव में महाराष्ट्र विधानसभा के विधायक मतदान करके विधान परिषद में अपना प्रतिनिधि चुनेंगे। दरअसल विधान परिषद के 11 सदस्यों का कार्यकाल 27 जुलाई को खत्म हो रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में एनडीए गठबंधन ने अपने लगातार तीसरे कार्यकाल के 15 दिन पूरे कर लिए हैं। पीएम मोदी के तीसरे कार्यकाल के शुरुआती 15 दिन के दौरान कई महत्वपूर्ण कार्य किए गए। इस दौरान किसानों, गरीबों और आम जनमानस के लिए कई अन्य विकास कार्यों को किया गया। आइए मोदी सरकार के इस दौरान के किए गए कार्यों पर डालते हैं एक नजर। प्रधानमंत्री आवास योजना का विस्तार करते हुए तीन करोड़ अतिरिक्त घरों को मंजूरी दी गई। राज्यों को एक दशमलव चार लाख करोड़ का कर हस्तांतरण किया गया। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की बीस हजार करोड़ रुपए की सत्रहवीं किस्त जारी की गई। बिहार में नालंदा विश्वविद्यालय के नए परिसर का उद्घाटन और पुनरुद्धार किया गया। विपणन सत्र 2024-25 के लिए 14 खरीफ फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य में वृद्धि को मंजूरी दी गई। वाराणसी के लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के विकास को भी मंजूरी मिली। अपतटीय पवन ऊर्जा परियोजनाओं के कार्यान्वयन के लिए वायबिलिटी गैप फंडिंग वीजीएफ योजना को मंजूरी प्रदान की गई। वहीं भारतीय रेलवे की कुछ सेवाएँ जैसे प्लेटफॉर्म टिकट, रिटायरिंग रूम और छात्रावास में ठहरने को जीएसटी में छूट प्रदान की गई। आपको बता दें कि भारतीय रेलवे की कुछ सेवाएँ जैसे कि प्लेटफॉर्म टिकट, रिटायरिंग रूम और छात्रावास में ठहरने को जीएसटी से छूट मिली। वहीं जगन्नाथ मंदिर के सभी चार द्वार फिर से खोले गए। ओडिशा के पुरी में मंदिर के लिए 500 करोड़ का अनुदान दिया गया। वहीं इसरो ने रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल पुष्पक का तीसरा और अंतिम लैंडिंग प्रयोग किया। सार्वजनिक परीक्षा अनुचित साधनों की रोकथाम अधिनियम 2024 को अधिसूचित किया गया। साथ ही नवनिर्मित चिनाब रेल पुल पर भारतीय रेल का सफल परीक्षण हुआ।
मोदी सरकार की ये पंद्रह दिन का रिपोर्ट कार्ड, जहाँ झारखंड में भूमिगत कोयला गैसीकरण के लिए भारत की पहली पायलट परियोजना की शुरुआत हुई। प्रधानमंत्री आवास योजना का विस्तार हुआ और तीन करोड़ अतिरिक्त घर मिले। और आगे बढ़ते हैं, संसद सत्र का आज दूसरा दिन है। 18वीं लोकसभा के इस पहले सत्र में कल नवनिर्वाचित सांसदों को शपथ दिलाई गई। आज भी बाकी बचे नवनिर्वाचित सांसदों को शपथ दिलाई जाएगी। कल लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव होना है। साथ ही 27 जून को राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को संबोधित करेंगी। पीएम मोदी सहित केंद्रीय मंत्री परिषद के सदस्यों, वरिष्ठ सांसदों सहित आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, असम, बिहार, मध्य प्रदेश जैसे राज्यों से चुनकर आने सांसदों ने लोकसभा सदस्य के रूप में शपथ ली है। राज्यवार शेष बचे नवनिर्वाचित लोकसभा सदस्यों को आज शपथ दिलाई जाएगी। दिल्ली हाईकोर्ट आबकारी नीति मामले में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की जमानत पर आज फैसला सुनाएगी। राउज एवेन्यू कोर्ट ने गुरुवार को अरविंद केजरीवाल का जमानत दे दी थी, लेकिन ईडी ने शुक्रवार को हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया। फिर हाईकोर्ट ने निचली अदालत के जमानत देने के फैसले पर रोक लगा दी। हाईकोर्ट ने शुक्रवार को ईडी की अर्जी पर फैसला सुरक्षित रख लिया था। भर्ती परीक्षाओं में नकल और अन्य गड़बड़ियों को रोकने और उनसे निपटने के लिए केंद्र सरकार ने पूरे देश में एंटी पेपर लीक कानून लागू कर दिया है। इस कानून को लेकर शिक्षाविदों ने अपने विचार साझा किए।
जो पेपर लीक करने वाले हैं, जो ऐसे गैंग हैं, जो समाज में माहौल को ख़राब कर रहे हैं, उन पे कठोर से कठोर कदम उठाया जाए। तो ये एक बहुत ही सराहनीय कदम है। मुझे लगता है कि ये कदम लंबे समय से ओवरड्यू था ये, और इसको करने के बाद में इस तरीके की घटनाओं पे रोक लगेगी।
जो सरकार ने दो इम्पोर्टेंट चीज़ें करी हैं मेरी नज़र में एजुकेशन के लिए, एक तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है और दूसरा ये एंटी पेपर लीक कानून, क्योंकि जो हम युवाओं के भविष्य के साथ जो खिलवाड़ हो रहा है उस खिलवाड़ को रोकने के लिए एक बहुत सकारात्मक और एक जिसे कहें बहुत मजबूत कदम।
एंटी पेपर लीक कानून जो 21 जून से इम्प्लीमेंट हुआ है, ये बच्चों की तो मेहनत रहती है, पर माँ बाप की बहुत सारी उम्मीदें भी उनके साथ रहती हैं। और कई कई बार तो ऐसे देखा भी गया है कि इन एग्ज़ाम को दिलवाने के लिए वो अपना सारा का सारा समय उस पर लगाते हैं, अपनी पूंजी भी लगाते हैं, और अगर एक बार भी ये पेपर लीक होता है तो उन सब उम्मीदों पे पानी फिर जाता है। दो हज़ार तक हमने जो विकसित भारत होने का जो सपना लिया है वो तो तभी पूरा होगा जब यूथ इसमें पार्टिसिपेट करेगा, और यूथ तो तभी पार्टिसिपेट करेगा जो भी एक्टिविटी वो कर रहे हैं वो दिल से करें, और दिल से तभी करेंगे जब कोई एग्ज़ाम लिख रहे हैं या किसी, किसी ऐसा एग्ज़ाम लिख रहे हैं जिसमें उनको नौकरी मिलेगी, वो तभी हो पाएगा जब ऐसे एग्ज़ाम्स की क्रेडिबिलिटी बनी रहे। और मुझे लगता है कि जब यूथ सेटिस्फाई रहेगा तो अपने आप they will be able to put बहुत सारा एफर्ट डाल पाएंगे अपने जो भी जिस काम के लिए भी उनका सिलेक्शन हुआ है, और उससे देश विकसित हो जाएगा, जल्दी ही विकसित, विकसित हो जाएगा।
Definitely this law is going to create some miracles in the future generations, because till now many youngsters suffered a lot for this examination paper scam. And now our central government has taken a step forward to create miracles in the history of future generation of our country.
देश में 50 साल पहले आपातकाल लगाया गया था। 1975 के आपातकाल के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी आज राष्ट्रव्यापी कार्यक्रम की शुरुआत करेगी, जिसके तहत कांग्रेस के अधिनायकवाद और संविधान के प्रति उसकी अवहेलना को उजागर करेगी। भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा आज नई दिल्ली स्थित पार्टी मुख्यालय में लोकतंत्र के काले दिन शीर्षक से मुख्य कार्यक्रम को संबोधित करेंगे। भाजपा के नेता, पदाधिकारी और कार्यकर्ता 1975 में आपातकाल लगाए जाने के विरोध में देश भर में कार्यक्रमों में भाग लेंगे। इस दौरान वे इस बात को उजागर करेंगे कि कैसे कांग्रेस ने संविधान का गला घोंटा, नागरिकों को उनके अधिकारों से वंचित किया। कल 18वीं लोकसभा के पहले सत्र से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आपातकाल को लेकर कांग्रेस पर निशाना साधते हुए इसे लोकतंत्र पर काला धब्बा बताया, जब संविधान को त्याग दिया गया था। और अब बात मौसम की। मौसम विभाग के अनुसार अगले 3 दिन से 4 दिनों तक गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के कुछ और क्षेत्रों में दक्षिण पश्चिमी मानसून के आगे बढ़ने के लिए परिस्थितियां अनुकूल हैं। इस दौरान मानसून छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल, झारखंड और बिहार के शेष हिस्सों में आगे बढ़ सकता है। मौसम वैज्ञानिकों ने अगले 5 दिनों में पश्चिमी तट पर तेज से बहुत तेज बारिश का पूर्वानुमान जताया है। वहीं दिल्ली समेत उत्तर भारत के कई राज्यों में बारिश और मानसून के कारण गर्मी से राहत मिली है। मौसम विभाग ने गुजरात, मध्य प्रदेश, झारखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश, दिल्ली समेत कई राज्यों में आज भी बारिश की संभावना जताई है। यहाँ रुक रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा।
पाव भाजी
पाव भाजी को फेवरेट बनाता है एमडीएच पाव भाजी मसाला।
एमडीएच पाव भाजी मसाला।
एमडीएच बनाए पाव भाजी लाजवाब।
MDH, MDH।
स्वाद से सबको दीवाना कर दे, दीवाना कर दे।
पताका चाय, गजब का स्वाद।
मैं क्या जी सब जानते हैं, जहां दिखे मारियो, अपना समझ के खा लियो।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत। आगे बढ़ते हैं। एक जुलाई से लागू होने वाले कानून में महिला सुरक्षा और महिलाओं के खिलाफ अत्याचार को लेकर प्रावधानों को और सख्त कर दिया गया है। नए कानून में इस बात का विशेष ख्याल रखा गया है कि महिलाओं के खिलाफ होने वाले अत्याचारों पर लगाम लगाई जा सके। साथ ही इस बात का भी विशेष ध्यान रखा गया है कि महिलाओं को जल्द से जल्द न्याय मिले और वो उनके लिए सुलभ हो। पीड़ित केंद्रित दृष्टिकोण इन कानूनों की विशेषता है।
एक जुलाई से लागू होने वाले कानून में महिला सुरक्षा और महिलाओं के खिलाफ अत्याचार को लेकर प्रावधानों को और सख्त किया गया है। भारतीय न्याय संहिता में गैंगरेप के मामलों में अब 20 साल की सजा या आजीवन कारावास का प्रावधान किया गया है। इसके अलावा झूठे वादे या पहचान छुपाकर यौन संबंध बनाना भी अब अपराध की श्रेणी में होगा। इसमें 18 साल से कम आयु की लड़की से दुष्कर्म के मामले में आजीवन कारावास या मृत्युदंड का प्रावधान किया गया है। नए कानून के तहत विवाहित महिला के लिए यौन सहमति की उम्र पॉक्सो के अनुरूप 15 वर्ष से बढ़ाकर 18 वर्ष कर दी गई है। इसके अलावा यदि नाबालिग लड़की के साथ बलात्कार किया जाता है तो पॉक्सो की सभी धाराएँ लगाई जाएँगी। शादी के नाम पर गुमराह करने या पहचान छिपाकर शादी करने पर 10 साल तक की सजा होगी, यानी लव जिहाद जैसी घटनाओं से निपटने के लिए सजा तय की गई है। भारतीय न्याय संहिता के तहत ई एफआईआर और जीरो एफआईआर के प्रावधानों का मकसद महिलाओं के खिलाफ होने वाले जघन्य अपराधों की त्वरित रिपोर्टिंग में सहायता करना है, जिन पर तत्काल कार्रवाई की जरूरत है। भारतीय न्याय संहिता के तहत महिला सुरक्षा के लिए कुछ प्रक्रियात्मक उपाय किए गए हैं। मसलन, किसी महिला की गिरफ्तारी के लिए महिला पुलिस अधिकारी का होना जरूरी है और सूर्यास्त के बाद और सूर्योदय से पहले गिरफ्तारी नहीं की जा सकती। किसी महिला की तलाशी महिला पुलिसकर्मी द्वारा ही की जा सकती है और वह भी शालीनता का पूरा ध्यान रखते हुए। इसके अलावा महिला की मेडिकल जांच किसी रजिस्टर्ड महिला मेडिकल पेशेवर द्वारा ही की जा सकती है। पीड़िता का बयान उसके आवास पर महिला पुलिस अधिकारी के सामने ही दर्ज होगा। बयान रिकॉर्ड करते समय पीड़िता के माता-पिता या अभिभावक मौजूद रह सकते हैं। महिला का बयान किसी महिला मजिस्ट्रेट की मौजूदगी में दर्ज किया जा सकता है और यदि महिला मजिस्ट्रेट उपलब्ध न हो तो किसी अन्य महिला की उपस्थिति में ही पुरुष मजिस्ट्रेट बयान दर्ज कर सकता है। रेप या यौन अपराध की शिकार हुई किसी नाबालिग महिला का आरोपी से आमना सामना नहीं कराया जा सकता, जबकि पीड़ित महिला की इच्छा पर आरोपी से जिरह करने का उसका अधिकार सुरक्षित रहेगा। बलात्कार और इस तरह के दूसरे अपराधों की सुनवाई खुली अदालत में न होकर बंद कमरे में होगी। इसकी सुनवाई जहां तक संभव हो महिला न्यायाधीश द्वारा की जाएगी। महिलाओं के खिलाफ जांच को मामला दर्ज होने के दो माह के भीतर पूरा करना होगा। इसके साथ ही महिलाओं के खिलाफ मामले को पीड़ित महिला के अलावा किसी दूसरे व्यक्ति द्वारा भी दर्ज कराया जा सकता है। वहीं नए आपराधिक कानूनों में एसिड हमलों से संबंधित महत्वपूर्ण कानूनी प्रावधान किए गए हैं, जैसे किसी भी अवधि के लिए कारावास की सजा 10 वर्ष से कम नहीं होगी, लेकिन उसे आजीवन कारावास तक बढ़ाया जा सकता है और जुर्माना भी लगाया जा सकता है। इसके साथ ही किसी भी व्यक्ति को नुकसान पहुंचाने के इरादे से एसिड फेंकने पर कम से कम पांच साल की सजा होगी, जिसे सात साल तक बढ़ाया जा सकता है और जुर्माना भी लगाया जा सकता है। महिलाओं को सुरक्षा प्रदान करने के उद्देश्य से सरकार की वन स्टॉप सेंटर योजना लागू है। वन स्टॉप सेंटर में किसी भी प्रकार की हिंसा से पीड़ित महिलाओं को कानूनी सहायता, पुलिस सहायता, पांच दिन का अस्थायी आश्रय, रहना व खाना आदि सुविधाएं निःशुल्क उपलब्ध करवाई जाती हैं। इस तरह नए कानून महिलाओं की सुरक्षा सुनिश्चित तो करते ही हैं, उनकी गरिमा और सम्मान का ध्यान रखते हुए उनके लिए न्याय को त्वरित और सुलभ बनाते हैं। पीड़ित केंद्रित दृष्टिकोण इन कानूनों की विशेषता है। Bureau report, DD news.
Bulletin में आगे बढ़ते हैं। हर परिवार को पक्का घर मुहैया कराने के उद्देश्य से शुरू की गई प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना के आज 9 साल पूरे हो रहे हैं। क्या रही इस योजना की अब तक की उपलब्धियां, देखिए इस रिपोर्ट के जरिए।
जैसे जैसे देश आगे बढ़ रहा है, शहरीकरण भी तेजी से बढ़ता जा रहा है। आबादी का एक बड़ा हिस्सा बेहतर रोजगार के अवसरों और जीवन की गुणवत्ता के लिए शहरी क्षेत्रों की ओर पलायन कर रहा है। इसलिए भारत में शहरी आवास की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए 25 जून 2015 को भारत सरकार ने प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना की शुरुआत की। इसका क्रियान्वयन आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा किया जा रहा है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य शहरों में झुग्गी झोपड़ियों में रहने वालों समेत आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, निम्न आय वर्ग और मध्यम आय वर्ग के लोगों को पक्का घर मुहैया कराना है। अगर बात करें इस योजना की अब तक की प्रमुख उपलब्धियों की, तो आपको बता दें कि 20 जून 2024 तक प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी ने किफायती आवास उपलब्ध कराने के अपने लक्ष्य में उल्लेखनीय प्रगति की है। इस योजना के तहत अब तक कुल एक करोड़ अस्सी लाख घरों को मंजूरी दी गई है, जिनमें से एक करोड़ चौदह लाख घरों का निर्माण कार्य शुरू हो चुका है और चौसठ लाख से ज्यादा घर बनकर तैयार हो चुके हैं। साथ ही लाभार्थियों को सौंपे जा चुके हैं। अगर कुछ राज्यवार आंकड़ों पर नजर डालें तो इस योजना के तहत सबसे ज्यादा आंध्र प्रदेश में इक्कीस लाख सैंतीस हजार अट्ठाईस घरों को मंजूरी दी गई। वहीं उत्तर प्रदेश में सत्रह लाख छिहत्तर हजार आठ सौ तेईस घरों को मंजूरी मिली है। महाराष्ट्र की बात करें तो यहाँ तेरह लाख चौसठ हजार नौ सौ तेईस घरों को मंजूरी दी गई। इसके अलावा केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली में उनतीस हजार नौ सौ छिहत्तर घरों को मंजूरी दी गई है। वहीं बिहार में इस योजना के तहत तीन लाख चौदह हजार चार सौ सतहत्तर घरों को मंजूरी दी गई है। जानकारों के मुताबिक मोदी सरकार ने सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास और सबका विश्वास के मंत्र पर चलते हुए जनकल्याणकारी योजनाओं से देश के गरीब और आम लोगों के जीवन की तस्वीर और तकदीर बदल दी है।
आज प्रधानमंत्री शहरी आवास जैसी योजनाओं से समाज के अंतिम व्यक्ति की समृद्धि सुनिश्चित हो रही है। Bureau report, DD News.
विश्व स्वास्थ्य संगठन और केंद्रीय आयुष मंत्रालय ने सोमवार को पारंपरिक भारतीय चिकित्सा पर नई दिल्ली में एक राष्ट्रीय परामर्श बैठक का आयोजन किया। अनुसंधान में आईपीआर और वैकल्पिक उपचारों के मानकीकरण जैसे मुद्दों पर चर्चा की गई।
This is under the Ministry of Environment. And in that, they are looking at what stage of the plant-based product or Ayurvedic product do we need to look at uh, intellectual property rights and ownership. Is it at the level of protein? Is it at the level of DNA or RNA? At what level? And in this context, uh, we need to follow some of the discussions which is also happening in the Ministry of Environment and the Convention on Biodiversity, because that is going to have a major impact on our research aspects over here in Ayurveda.
Capacity building at various levels is extremely important. Uh, and all the Ayush chairs now we have, you know, they are uh, bringing expertise from different disciplines. Uh, already, uh, uh, CCRAS has an array of uh, institutions across India. There also uh, capacity is uh, present.
आगे बढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री व्यापार, वैश्विक अर्थव्यवस्था और समग्र रूप से समाज में दुनिया भर में नाविकों द्वारा किए गए असाधारण योगदान को याद करने और उससे प्रेरणा लेने के उद्देश्य से हर साल 25 जून को अंतर्राष्ट्रीय नाविक दिवस मनाया जाता है। दुनिया भर में वाणिज्य एवं आर्थिक प्रणाली में नाविकों के अमूल्य योगदान को मान्यता देने के उद्देश्य से प्रतिवर्ष 25 जून को अंतर्राष्ट्रीय नाविक दिवस का आयोजन किया जाता है।
Or in conflict zone, I humbly acknowledge seafarers' resilience and sacrifice in the name of work.
अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, वैश्विक अर्थव्यवस्था और समाज में नाविकों द्वारा निभाई गई महत्वपूर्ण भूमिका को स्वीकार करने का दिन है अंतर्राष्ट्रीय नाविक दिवस।
Seafarers, I have seen you work on deck and below, in engine rooms, on bridges, in canteens, and in cargo holds, making the world's largest methods of transportation go.
इस वर्ष का अभियान समुद्री क्षेत्र को सुरक्षित कार्यस्थल बनाने में नाविकों के योगदान पर पूरी तरह से केंद्रित है।
And you do this with the highest levels of safety.
2024 के अभियान के लिए hashtag safety tips at sea रखा गया है, जिसके साथ नाविक समुद्र में सुरक्षा के लिए सुझाव अपनी तस्वीर के साथ साझा कर सकते हैं।
And I want to extend my warm appreciation to all seafarers everywhere. We know that without seafarers, there will be no shipping, no shopping, and no supply chain. Seafarers prove their professionalism day in and day out, all over the globe, but far from the public eye. Seafarers have been sorely tested in recent years, currently facing hostile acts from piracy or in conflict zone. I humbly acknowledge seafarers' resilience and sacrifice in the name of work.
दुनिया भर का लगभग 90 प्रतिशत व्यापार जहाजों के माध्यम से किया जाता है और इसमें नाविकों की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि सागर की लहरों से खेलने वाले यही जाबाज इस बात को सुनिश्चित करते हैं कि जरूरी सामान और ईंधन एक स्थान से दूसरे स्थान तक सुरक्षित पहुंचे और अर्थव्यवस्था सुचारू रूप से चलती रहे। उनके इसी अद्वितीय योगदान को याद करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय नाविक दिवस मनाने की शुरुआत हुई। 2010 में मनीला में हुए राजनयिक सम्मेलन में अंतर्राष्ट्रीय नाविक दिवस से संबंधित प्रस्ताव को स्वीकार किया गया, जिसके बाद संयुक्त राष्ट्र की विशेष एजेंसी अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन ने प्रतिवर्ष 25 जून को अंतर्राष्ट्रीय नाविक दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की। वर्ष 2011 में पहला अंतर्राष्ट्रीय नाविक दिवस मनाया गया और अब हर साल 25 जून को यह दिवस मनाया जाता है। Bureau report, DD news.
आगे बढ़ते हैं। विकीलीक्स के संस्थापक जूलियन असांजे कल रिहा हो गए। जूलियन को लंदन के उच्च न्यायालय ने जमानत दी। इसके बाद दोपहर के समय स्टैनस्टेड हवाई अड्डे से वे विमान में सवार होकर ब्रिटेन से ऑस्ट्रेलिया के लिए रवाना हो गए। विकीलीक्स के संस्थापक को अमेरिका में जासूसी कानून का उल्लंघन करने के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। और अब खेल की खबरों का रुख करते हैं। आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप के अंतिम सुपर आठ के मुकाबले में अफगानिस्तान ने बांग्लादेश के सामने जीत के लिए 116 रन का लक्ष्य रखा। इससे पहले टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी अफगानिस्तान की टीम ने निर्धारित 20 ओवर में पाँच विकेट पर 115 रन बनाए। सलामी बल्लेबाज रहमानुल्लाह गुरबाज ने टीम के लिए सबसे अधिक 43 रन की पारी खेली। कप्तान राशिद खान ने नाबाद छह छक्कों की मदद से नाबाद 19 रन की पारी खेली। वहीं बांग्लादेश की तरफ से रिशाद हुसैन ने तीन विकेट चटके। इटली ने यूरो कप के नॉकआउट दौर में जगह बना ली है। ग्रुप बी के एक रोमांचक मुकाबले में इटली ने दूसरे हाफ के अतिरिक्त समय में गोल करके क्रोएशिया के खिलाफ मुकाबला एक एक से ड्रॉ कराने में सफलता पाई। इस ड्रॉ के साथ ही इटली ने ग्रुप बी में स्पेन के बाद चार अंक के साथ दूसरा स्थान हासिल करते हुए अंतिम सोलह में प्रवेश किया। ग्रुप बी के एक अन्य मुकाबले में स्पेन ने अपने अजय सिलसिले को बरकरार रखते हुए नॉकआउट दौर में प्रवेश किया। स्पेन ने अल्बानिया को एक शून्य से हराकर ग्रुप में लगातार तीसरी जीत हासिल की। इस जीत के साथ स्पेन ने ग्रुप में शीर्ष पर रहते हुए अंतिम सोलह में जगह बनाई। इसी के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। अगला कार्यक्रम आप देखेंगे नया सवेरा मेरे और मेरी सहयोगी कृतिका भारद्वाज के साथ। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए अनुमति। नमस्कार।